नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPsssc pet exam 15 अक्टूबर 2022 shift 1 का पेपर सॉल्व करेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों को अच्छे से मिलाइए और लास्ट में आप लोग स्कोर बताइए 100 में आपका कितना स्कोर सही होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, भारत के किन दो शहरों के बीच आकाशा एयर की पहली उड़ान का उद्घाटन किया गया? तो इसका जवाब है दोस्तों मुंबई से अहमदाबाद। भारत के दो शहर मुंबई से अहमदाबाद के बीच आकाशा एयर की पहली उड़ान का उद्घाटन किया गया। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, आजादी का अमृत महोत्सव के तहत बढ़े चलो अभियान निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? तो ये दोस्तों संस्कृति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय सेना ने जुलाई 2022 में स्काई लाइट नामक एक अखिल भारतीय उपग्रह संचार अभ्यास का आयोजन किया था। ए ऑप्शन आपका राइट है। करंट अफेयर की क्लास में यह आपको पढ़ाया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस केंद्रीय मंत्री की अध्यक्षता में चंडीगढ़ में नशीली दवाओं की तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया था? तो यह भी दोस्तों करंट अफेयर में पढ़ाया गया था। इसका जवाब है दोस्तों अमित शाह। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया है? तो करंट अफेयर की क्लास में यह भी प्रश्न दोस्तों आपको पढ़ाया गया था। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन गोवा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत का पड़ोसी देश नहीं है? तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर है यूएई। यूएई भारत का पड़ोसी देश नहीं है। चीन, मालदीव, म्यांमार ये सभी भारत के पड़ोसी देश हैं। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आईआईटी ने भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को आगे बढ़ाने के लिए ए फोर्टीन भारत में नीले कड़ी केंद्र की शुरुआत की है? तो इसका जवाब है दोस्तों आईआईटी मद्रास। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, स्वतंत्रता के बाद भाषा के आधार पर बने भारत के पहले राज्य का नाम बताइए। तो पहला राज्य है दोस्तों आंध्र प्रदेश। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। लोकसभा में पद धारण करने की न्यूनतम आयु है, तो इसका जवाब है दोस्तों न्यूनतम आयु 25 वर्ष है। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो यह भी आपको पढ़ाया गया, इसका जवाब है ए ऑप्शन 22 मई। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो यह भी क्लास में आपको पढ़ाया गया है और यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन माजुली द्वीप। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न ध्यान से मिलाते हुए चलिए। निम्नलिखित में से हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा क्या है? तो इसका जवाब है दोस्तों हंगेरियन फोरिंट। क्या है? हंगेरियन फोरिंट है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहां पर है? तो इसका जवाब है दोस्तों स्विट्जरलैंड में है। कहां पर है? अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक पावर्स ऑफ द माइंड लिखी है? तो इसका जवाब है दोस्तों स्वामी विवेकानंद ने। ठीक है, ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। यूएनएफसीसी का अर्थ निम्नलिखित में से क्या है? तो इसका अर्थ है दोस्तों A option United Nations Framework Convention on क्लाइमेट चेंज। ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। नौटंकी निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका जवाब है दोस्तों ये उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से दोस्तों गद्यांश पर आधारित प्रश्न को देखेंगे। तो गद्यांश को नहीं पढ़ेंगे, सीधा प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न है, साहित्य अपने दायित्व का निर्वाह किस प्रकार पूरा करता है? तो इसका जवाब है दुष्प्रभावों को सामने लाकर। साहित्य अपने दायित्व का निर्वाह दुष्प्रभावों को सामने लाकर पूरा करता है। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, साहित्य केवल समाज का दर्पण क्यों नहीं है? तो इसका जवाब है क्योंकि साहित्य द्वारा समाज की विडंबनाओं और विसंगतियों पर प्रहार करके उनमें सुधार लाने की कोशिश की जाती है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत गद्यांश का सर्वाधिक उचित शीर्षक क्या हो सकता है? तो इसका उचित शीर्षक साहित्य और समाज है। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न पूछा गया है, साहित्यकार समाज के प्रति अपने उद्देश्य को कैसे परिपूर्ण करता है? तो इसका जवाब है दोस्तों डी ऑप्शन, साहित्यकार समाज में अपनी कृतियों द्वारा आशा का संचार करता है और उत्साह एवं कर्तव्यवाद का संदेश देता है। तो डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, साहित्य हमें किस तरह से पुरानी पीढ़ियों की जानकारी देता है? तो इसका जवाब है दोस्तों ए ऑप्शन, राष्ट्र का इतिहास, गरिमा, संस्कृति, सभ्यता, पूर्वजों के विचार, अनुसंधान आदि तत्कालीन साहित्य द्वारा ही जाने जा सकते हैं। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अब यहाँ से दोस्तों फिर से गद्यांश दिया गया है, तो चलिए सीधे प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न क्या पूछा गया है गद्यांश पर आधारित। पहला प्रश्न पूछा गया है, सत्य और अहिंसा के मार्ग को अस की धार पर चलने के समान क्यों बताया गया है? तो इसका जवाब है दोस्तों क्योंकि सत्य और अहिंसा का मार्ग जितना सीधा है उतना ही तंग है और इस मार्ग पर चलना अत्यंत कठिन है। डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, सत्य रूपी परमेश्वर की रत्न चिंतामणि को प्राप्त करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तो गद्यांश के आधार पर यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, अंतर्निहित सत्य का साक्षात्कार करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। गद्यांश में चिरस्थायी शब्द का कौन सा विलोम शब्द प्रयुक्त हुआ है? तो इसका यहाँ पर बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, क्षणभंगुर। चिरस्थायी शब्द का विलोम क्षणभंगुर, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सत्य की तलाश कैसे की जानी चाहिए? तो इसका जवाब है दोस्तों सी ऑप्शन, श्रद्धापूर्वक अंतः विद्यमान सत्य के मार्ग पर आगे बढ़ते हुए इस सत्य का साक्षात्कार करें। अगला प्रश्न पूछा गया है, जिज्ञासु को सत्य व अहिंसा के पथ पर चलते समय संकटों का सामना कैसे करना चाहिए? तो इसका जवाब है संकटों को सहते हुए निमित्त नाश किए बिना आगे बढ़ना चाहिए। डी ऑप्शन आपका राइट है। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए और सभी प्रश्नों को अच्छे से मिलाते हुए चलिए। अब यहाँ से दोस्तों तालिका शुरू है, तो तालिका पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है पहले उसे देखेंगे। दी गई अवधि के दौरान कंपनी द्वारा भुगतान की गई बोनस की कुल राशि इस अवधि के दौरान भुगतान की गई वेतन की कुल राशि का लगभग कितना प्रतिशत है? तो यहाँ पर देखिए पहले बोनस की कुल राशि का योग निकालेंगे, फिर वेतन की कुल राशि का योग निकालेंगे, फिर दोनों का प्रतिशत निकालेंगे। तो प्रतिशत निकालेंगे तो यहाँ पर दशमलव छह प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में दोस्तों इसको अच्छे से डिटेल में सॉल्व करके दिखाएंगे। अभी आप लोग आंसर मिलाते हुए चलिए। 2011 में इन सभी मदों पर कुल व्यय 2015 में कुल व्यय का लगभग कितना प्रतिशत था? तो अड़सठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। इस अवधि के दौरान कंपनी को प्रतिवर्ष ब्याज की औसत राशि कितनी चुकानी पड़ी? तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा छब्बीस दशमलव छह छह लाख। डी ऑप्शन आपका राइट है। आप लोग ध्यान से आंसर मिलाते हुए चलिए। नेक्स्ट क्लास में इसको हम अलग अलग सब्जेक्ट को अच्छे से सॉल्व करते हुए चलेंगे। यहाँ पर पूछा गया है सभी वर्षों के लिए करों पर कुल व्यय और सभी वर्षों के लिए ईंधन और परिवहन पर कुल व्यय के बीच का अनुपात क्रमशः कितना है? तो इसका अनुपात 109 अनुपात 151 है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है वर्ष 2013 के दौरान इन मदों पर कंपनी का कुल व्यय कितना है? तो इसका जवाब है दोस्तों सात सौ अड़तीस दशमलव चार चार लाख रुपए। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए यहां से दोस्तों तालिका शुरू है, तो तालिका पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है उसको सॉल्व करते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसा प्रश्न पूछा गया है। आल्टो और क्विड दिए गए 10 दिनों के दौरान अपनी औसत गति की समान गति से एक दूसरे की ओर यात्रा कर रहे हैं। मिलने के बाद वे एक दूसरे के शुरुआती बिंदु की ओर यात्रा करते हैं। यदि शुरू में दोनों कारों के बीच की दूरी 2300 किलोमीटर है तो आल्टो और क्विड द्वारा एक दूसरे से मिलने के बाद अपने गंतव्य तक पहुंचने में लगने वाले समय का अंतर ज्ञात कीजिए। तो लगने वाला जो समय है उसका अंतर दोस्तों शून्य होगा। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, दिए गए 10 दिनों के दौरान कार मिनी द्वारा उसकी औसत गति से 875 किलोमीटर की यात्रा करने में लिए गए समय का दिए गए 10 दिनों के दौरान कार स्विफ्ट द्वारा उसकी औसत गति से 990 किलोमीटर की यात्रा करने में लिए गए समय से अनुपात ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों अनुपात जो आएगा वह आएगा आपका छप्पन अनुपाते निन्यानवे आएगा। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है 10 दिनों के दौरान आल्टो और टियागो की औसत गति का अनुपात क्या था? तो इसका अनुपात था 25 अनुपाते छत्तीस। कितना था? 25 अनुपाते छत्तीस। जब सॉल्व करेंगे तो यही आएगा आपका बी ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट क्लास में अच्छे से इसको डिटेल में सॉल्व करेंगे, अभी आप लोग अच्छे से इसको मिलाते हुए चलिए। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, 10 दिनों के दौरान टियागो और मिनी द्वारा तय की गई कुल दूरी का अनुपात कितना था? तो ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा दोस्तों डी ऑप्शन अट्ठारह अनुपाते पच्चीस। ठीक है, डी ऑप्शन आपका राइट है अट्ठारह अनुपाते पच्चीस। चलिए अगला प्रश्न है, यदि सभी कारों द्वारा 10 दिनों में तय की गई कुल दूरी कार ए और कार बी क्रमशः 150 घंटों और 300 घंटों में तय करती है तो कार ए और बी की औसत गति के बीच का अंतर ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर अंतर आएगा दोस्तों औसत गति का इकसठ किलोमीटर प्रति घंटा। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों रेखा आलेख दिया गया है, तो चलिए इस पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है उसे देखते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है 2003 के दौरान कंपनी में कार्यरत कर्मचारियों की संख्या क्या थी? तो इसका जवाब है दोस्तों तिरपन सौ। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है 2002 से 2003 तक कर्मचारियों की संख्या में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी हुई? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है एक प्रतिशत, ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है 2003 में कंपनी में काम करने वाले कर्मचारियों की संख्या 2006 में कंपनी में काम करने वाले कर्मचारियों की संख्या का लगभग कितने प्रतिशत थी? तो इसका जवाब है छियानवे दशमलव एक पांच प्रतिशत। डी ऑप्शन आपका राइट है। ध्यान से आप लोग मिलाते हुए चलिए। दी गई अवधि के दौरान किसी भी वर्ष में कंपनी में शामिल होने वाले कर्मचारियों की न्यूनतम संख्या का कंपनी छोड़ने वाले कर्मचारियों की अधिकतम संख्या से अनुपात कितना है? तो इसका अनुपात है दोस्तों नौ बटा तेरह या नौ अनुपात तेरह। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, किस वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में कंपनी छोड़ने वाले कर्मचारियों की संख्या में प्रतिशत वृद्धि या कमी अधिकतम है? तो इसका जवाब है दोस्तों 2002 में। यहां पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए यहां से दोस्तों दंड आलेख दिया गया है, तो दंड आलेख पर जो प्रश्न पूछा गया है चलिए उसे भी सॉल्व कर लेते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है 2015 और 2016 का औसत उत्पादन निम्नलिखित में से किस वर्षों के युग्म के औसत उत्पादन के बिल्कुल बराबर था? तो इसका जवाब है दोस्तों 2012 और 2017। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है 2011 की तुलना में 2018 में खिलौनों के उत्पादन में लगभग प्रतिशत वृद्धि कितनी थी? तो इसका जवाब है दोस्तों एक सौ सैंतीस दशमलव पांच प्रतिशत। डी ऑप्शन आपका राइट है। ध्यान से आप लोग मिलाते हुए चलिए, नेक्स्ट क्लास में इसको अच्छे से डिटेल में सॉल्व करेंगे जो ग्राफ और तालिका वाले प्रश्न हैं। पिछले वर्ष की तुलना में किस वर्ष उत्पादन में प्रतिशत वृद्धि सबसे अधिक थी? तो इसका जवाब है दोस्तों 2017 में। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। दिए गए कितने वर्षों में खिलौनों का उत्पादन दिए गए वर्षों के औसत उत्पादन से अधिक था? तो यहां पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा चार। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2013 से 2014 तक खिलौनों के उत्पादन में लगभग प्रतिशत गिरावट कितनी थी? तो यहां पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा 20 प्रतिशत। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न अगला पूछा गया है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था? तो इसका जवाब है दोस्तों राजगीर में। यह प्रश्न आपको पढ़ाया गया है, सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन वह व्यक्ति है जिनका नाम देवनामप्रिय पियदस्सी भी था? तो इसका जवाब है दोस्तों मौर्य सम्राट अशोक। यह भी प्रश्न दोस्तों आपको क्लास में पढ़ाया गया था, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, संगमरमर पर पियत्रा ड्यूरा या रंगीन पत्थर की जड़ाई का काम के समय बहुत लोकप्रिय था, किसके समय लोकप्रिय था? तो इसका जवाब है दोस्तों शाहजहां के समय में लोकप्रिय था। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस युग में तांबे का पहली बार उपयोग किया गया था? तो ताम्र पाषाण युग में तांबे का पहली बार उपयोग किया गया था, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, भूदान ग्रामदान आंदोलन निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विनोबा भावे। यह प्रश्न भी आपको बहुत अच्छे से बताया गया था। यहां पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, दांडी नमक यात्रा के दौरान निम्नलिखित में से किस सामाजिक कार्यकर्ता ने गांधी जी को आंदोलनों को केवल पुरुषों तक सीमित न रखने के लिए राजी किया था? तो इसका जवाब है दोस्तों कमला देवी चट्टोपाध्याय। यहां पर आपका ए ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई तब भारत पर निम्नलिखित में से किसका शासन था? तब दोस्तों मुगलों का शासन था, मुगल सम्राट थे। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सरकार के निम्नलिखित में से किस अधिनियम के कारण बंबई से सिंध प्रांत का निर्माण हुआ था? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के कारण। यहाँ पर दोस्तों आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध युद्ध का नारा चलो दिल्ली किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। यह भी आपको अच्छे से बताया गया था। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति निम्नलिखित में से किस क्रांति के साथ हुई थी? तो इसका जवाब है दोस्तों फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई थी। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए और सभी प्रश्नों को अच्छे से आप लोग मिलाते हुए चलिए। निम्नलिखित में से भारत में अक्टूबर की गर्मी का मुख्य कारण क्या है? तो इसका जवाब है दोस्तों उच्च आर्द्रता से जुड़ा उच्च तापमान। यहां पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्य समय से कितने घंटे आगे है? तो इसका जवाब है दोस्तों साढ़े पांच घंटे आगे है। सी ऑप्शन राइट है। निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला आर्थिक कारक नहीं है? तो पानी की उपलब्धता यहाँ पर राइट हो जाएगा, बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट किसके बीच स्थित है? तो यहां पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, नेपाल और तिब्बत के बीच स्थित है। नेपाल और तिब्बत के बीच स्थित है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, भारत की पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम स्वीकृति निम्नलिखित में से किसके द्वारा दी गई थी? तो इसका जवाब है दोस्तों राष्ट्रीय विकास परिषद। यहां पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, राष्ट्रीय विकास परिषद। अगला प्रश्न है, किसी भी विकासशील अर्थव्यवस्था के प्रारंभिक चरणों में अधिकांश गतिविधियां किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो इसका जवाब है दोस्तों प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा हरित क्रांति की रणनीति का हिस्सा था? तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, यह सभी उच्च उपज देने वाली किस्मों के बीज, सिंचाई, रासायनिक उर्वरक और पीड़कनाशी। यहाँ पर आपका सभी राइट है, बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताया गया था कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम संसद के तहत एक विशेष कानून पारित करके स्थापित किया गया है? तो इसका जवाब है दोस्तों वैधानिक निगम। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। अगला प्रश्न है, भारत की संघ कार्यकारिणी में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? तो राज्यों के मुख्यमंत्री दोस्तों भारत की संघ कार्यकारिणी में शामिल नहीं है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक वाणिज्यिक बैंक नहीं है? तो दोस्तों सिडबी जो यहाँ पर है ये वाणिज्यिक बैंक नहीं है, बाकी सभी वाणिज्यिक बैंक हैं। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न आप लोग अच्छे से मिलाते हुए चलिए। भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अधीन है? तो इसका जवाब है दोस्तों यह गृह मंत्रालय के अधीन है। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे किसी केंद्र शासित प्रदेश में उच्च न्यायालय स्थापित करने का अधिकार है? तो इसका जवाब है दोस्तों संसद को। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन के बारे में है? तो यहाँ पर दोस्तों अनुच्छेद 124 है, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन से संबंधित है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसके पास मौलिक अधिकार को लागू करने की शक्ति है? तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के पास। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है? तो ग्रीन हाउस गैस दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, न्यूमोनिया मानव शरीर के निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करता है? तो इसका जवाब है फेफड़े को प्रभावित करता है। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वनस्पति रेशा नहीं है? तो नायलॉन दोस्तों ये वनस्पति रेशा नहीं है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तारों का रंग निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? तो तारों का रंग उसके तापमान पर निर्भर करता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न अच्छे से मिलाते हुए चलिए। पांच दशमलव दो एक गुणे छह दशमलव तीन दो माइनस दो दशमलव नौ दो सात दो का मान बताना है। बहुत ही आसान प्रश्न है, कैसे सॉल्व करेंगे? पहले दोस्तों पाँच दशमलव दो एक गुणे छह दशमलव तीन दो दोनों का आपस में गुणा करेंगे, दोनों का आपस में गुणा करेंगे तो इसका मान आएगा दोस्तों बत्तीस दशमलव नौ दो सात दो, ठीक है। इसमें आपको माइनस करना है दो दशमलव नौ दो और सात दो, इसको माइनस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा दो में से दो घटेगा जीरो आ जाएगा, सात में सात घटेगा जीरो आ जाएगा, दो में दो घटेगा जीरो आ जाएगा, नौ में नौ घटेगा जीरो आ जाएगा, दशमलव लगा देंगे, दो में दो घटेगा जीरो आ जाएगा और यहाँ पर तीन है, तीस आपका यहाँ पर आंसर हो गया। ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इस प्रश्न में दोस्तों थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा। सबसे पहले ऊपर वाली संख्याओं का स्क्वायर करेंगे, तीनों का स्क्वायर करके आपस में जोड़ेंगे, उसके बाद नीचे वाली संख्याओं का स्क्वायर करेंगे, तीनों का स्क्वायर करने के बाद आपस में जोड़ेंगे, उसके बाद दोस्तों भाग करना है, भाग करने पर आपका आंसर यहाँ पर सौ आ जाएगा। सी ऑप्शन आपका राइट है। इसमें आपको कैलकुलेशन करना है, आप कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, चालीस प्रतिशत व्यक्ति समाचार पत्र यक्स पढ़ते हैं और पचास प्रतिशत व्यक्ति समाचार पत्र वाई पढ़ते हैं, दस प्रतिशत व्यक्ति दोनों समाचार पत्र पढ़ते हैं, कितने व्यक्ति दोनों में से कोई समाचार पत्र नहीं पढ़ते हैं? मान लेते हैं कुल सौ व्यक्ति हैं, कितने हैं?
100 हैं। 100 में यहाँ पर आप देखेंगे 40% व्यक्ति समाचार पत्र एक्स पढ़ते हैं तो 100 माइनस ब्रैकेट लगाकर 40 लिखेंगे। आगे है 50% व्यक्ति समाचार पत्र वाई पढ़ते हैं तो प्लस 50 लिखेंगे। उसके बाद है दोस्तों 10% व्यक्ति दोनों समाचार पत्र पढ़ते हैं तो यहाँ पर माइनस दस कर देंगे। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं, 100 माइनस यहाँ पर देखिए 50 और 40 जोड़ेंगे 90 हो जाएगा, 90 माइनस दस कर देंगे। उसके बाद दोस्तों 100 माइनस 90 में 10 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, 80 हो जाएगा, 80 कर देंगे और बराबर 100 में 80 माइनस करेंगे तो 20 आपका आंसर हो जाएगा, 20%। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट है। ठीक है, तो आसानी से इस प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं, सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, पांच परिणामों का औसत 46 है और पहले चार का 45 है, पांचवा परिणाम क्या है? तो इस प्रकार के प्रश्न बहुत ही आसानी से लगते हैं। पहले क्या करेंगे, पांच परिणामों का योग निकालेंगे तो क्या करेंगे, पांच गुणे छियालीस कर देंगे। ठीक है, पांच गुणे छियालीस कर देंगे तो पांच में छियालीस से गुणा करेंगे तो 230 हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद पहले चार का परिणाम निकालेंगे, पहले चार का परिणाम निकालेंगे तो चार गुणे पैंतालीस कर देंगे क्योंकि पहले चार का औसत यहाँ पर 45 दिया है। ठीक है, तो चार गुणे पैंतालीस कर देंगे, इसके बाद इसका मान आ जाएगा 180। ठीक है, 45 में चार से गुणा करेंगे 180 आ जाएगा। पांचवा परिणाम आपको बताना है तो क्या करेंगे, 230 में हम 180 माइनस कर देंगे तो आपका यहाँ पर 50 आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका राइट है। इस प्रकार के प्रश्न आपको क्लास में बताया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, रूट के अंदर उनतीस दशमलव आठ एक एक छह प्लस रूट के अंदर सतहत्तर दशमलव चार चार का मान बताना है। तो सबसे पहले दोस्तों इन दोनों का वर्गमूल निकालेंगे, उसके बाद इनका योग करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो रूट के अंदर उनतीस दशमलव आठ एक एक छह का वर्गमूल होता है पांच दशमलव चार छह, पांच दशमलव चार छह, इसमें जोड़ेंगे सतहत्तर दशमलव चार चार का वर्गमूल दोस्तों आठ दशमलव आठ होता है। ठीक है, इन दोनों का योग करेंगे तो यहाँ पर छह आ जाएगा और आठ में चार जुड़ेगा तो आठ चार बारह की दो हासिल एक दशमलव लग जाएगा, आठ पाँच तेरह एक चौदह, चौदह दशमलव दो छह, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पादप कोशिकीय भित्ति निम्नलिखित में से किससे बनी होती है? तो देखिए दोस्तों क्लास में आपको बताया गया था पादप कोशिकीय भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थ भेद सही नहीं है? तो यहाँ पर दोस्तों बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, अवलंब अविलंब, इसका अर्थ अधर और विलोकित नहीं होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, किस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं? तो यहाँ पर पार्वती, रुद्राणी, भवानी, ये सभी परस्पर पर्यायवाची शब्द हैं, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, किस विकल्प में सही विलोम युग्म है? तो यहाँ पर आप देखेंगे नूतन का विलोम दोस्तों पुरातन होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। सही विलोम युग्म नूतन और पुरातन है। अगला प्रश्न है, ख्याली पुलाव पकाना मुहावरे का अर्थ है। ख्याली पुलाव पकाना इसका अर्थ होता है असंभव बातों की कल्पना करना। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, महर्षि शब्द का सही संधि विच्छेद बताइए। तो महर्षि का संधि विच्छेद महाधन ऋषि होता है, गुण संधि का यह उदाहरण है, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों इंग्लिश का पैसेज शुरू है, तो चलिए पैसेज पर आधारित पहला प्रश्न सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न है was Caroline's brother an outdoor type, क्या कैरोलिन का भाई बाहर घूमने वाले व्यक्तियों की तरह था? तो इसका जवाब है नो, नहीं था। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। Why were the squads collected, इसका अर्थ होता है स्क्वाड को क्यों कलेक्ट किया गया था? तो इसका जवाब है फॉर वेटिंग, मतलब लालच देने के लिए। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है choose the correct antonym disappoint. Disappoint का विलोम बताना है, एंटोनिम बताना है। तो इसका एंटोनिम दोस्तों सेटिस्फाई हो जाएगा। सेटिस्फाई का मतलब संतुष्ट। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर दोस्तों वन वर्ड सब्सटीट्यूट बताना है। The practice of writing, editing and compiling dictionaries, मतलब शब्दकोश को एडिटिंग करना, कंपाइलिंग करना, राइटिंग करना क्या कहा जाता है? तो लेक्सिकोग्राफी कहा जाता है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। एक महिला की ओर इशारा करते हुए नीलेश ने कहा वह मेरी पत्नी के दादा की इकलौती संतान की इकलौती बेटी है। महिला नीलेश से किस प्रकार संबंधित है? तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों कह रहा है कि वह मेरी पत्नी के दादा की, पत्नी के दादा की इकलौती संतान की इकलौती बेटी, मतलब उसकी पत्नी ही हुई। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन ही राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्तों असंगत अलग करें। यहाँ पर देखेंगे ये आठ जो लिखा है दो का क्यूब है, दो दूनी चार दूनी आठ, और सत्ताईस जो है ये तीन का क्यूब है, चौसठ चार का क्यूब है, एक सौ पच्चीस पाँच का क्यूब है, दो सौ सोलह छः का क्यूब है, तीन सौ तिरालीस सात का क्यूब है। यहाँ पर जो सौ लिखा है ये दस का स्क्वायर है और ये सबसे अलग है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। एक जनवरी 2006 को रविवार था, एक जनवरी 2010 को सप्ताह का कौन सा दिन था आपको यह बताना है। तो सबसे पहले 2006 से 2010 के बीच में कितने विषम दिन होते हैं आपको यह निकालना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे 2007 में, 2007 क्या है, ये साधारण वर्ष है, इसमें एक विषम दिन होगा। ठीक है, 2008 क्या है, ये लीप वर्ष है। लीप वर्ष क्यों है? क्योंकि यह चार से कट जाएगा और इसमें दो विषम दिन होंगे। ऐसे ही दोस्तों 2009 है, 2009 क्या है, ये साधारण वर्ष है, इसलिए इसमें एक विषम दिन होगा। 2010 क्या है, ये भी साधारण वर्ष है क्योंकि चार से नहीं कटेगा तो इसमें भी एक विषम दिन होगा। तो कुल कितने विषम दिन हो रहे हैं, दो एक तीन एक चार एक पाँच, कुल पांच विषम दिन हो रहे हैं। तो रविवार में पांच जोड़ देंगे तो आपका शुक्रवार आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Give synonym for the word partial. Partial का पर्यायवाची आपको बताना है, पर्यायवाची आपको बताना है। पार्शियल का मतलब आंशिक होता है, इसका साइनानिम दोस्तों इनकम्प्लीट हो जाएगा, इसका मतलब अपूर्ण होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यदि नॉर्मल को R P N L B M के रूप में कोडित किया जाता है तो गेदर का कोड क्या होगा आपको यह बताना है। यहाँ पर आप देखेंगे पहले तीन तीन अक्षर में डिवाइड किया गया है। यहाँ पर एन ओ आर जो है यहाँ पर परिवर्तन करके आर पी एन लिखा गया है, मतलब एन को यहाँ पर तीसरे नंबर पर लिखा गया है और ओ में एक की वृद्धि करके पी लिखा गया है और आर जो तीसरे नंबर पर था उसे पहले लिखा गया है। ऐसे ही एम ए एल में आप देखेंगे एल को पहले लिखा गया, ए में एक जोड़ के बी लिखा गया और एम को लास्ट में लिखा गया। तो यही संबंध आपको गेदर में भी करना है, यही आप संबंध दर्शाएंगे इसमें, तो आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। T B G आर एफ एच, ठीक है, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों कुछ कथन और निष्कर्ष दिए गए हैं, तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर लिखा गया है सभी किताबें पेपर हैं, सभी किताबें क्या हैं, पेपर हैं। तो यहाँ पर हम ऊपर पेपर बना दे रहे हैं, पेपर को पी से दर्शाएंगे और किताब को बी से दर्शाएंगे, ठीक है, बुक मतलब किताब। कुछ पेपर जर्नल हैं, तो यहाँ पर कुछ पेपर क्या हैं, जर्नल है, जर्नल को हम जी से दर्शाएंगे। इसके बाद कुछ जर्नल कैलेंडर हैं, तो कुछ जर्नल कैलेंडर, कैलेंडर को हम सी से दर्शाएंगे। आगे निष्कर्ष है कुछ जर्नल किताबें हैं, तो यहाँ पर आप देखिए क्या कुछ जर्नल किताबें हैं, तो किताबें यहाँ तो काफ़ी दूर है, तो यह निष्कर्ष नहीं निकलता है। दूसरा है कुछ कैलेंडर पेपर हैं, ये कैलेंडर है और पेपर यहाँ पर है, दोनों दूर दूर हैं, तो यह भी निष्कर्ष नहीं निकलता है। कुछ किताबें जर्नल हैं, कुछ किताबें बुक यहाँ पर है, कुछ किताबें जर्नल हैं, तो यह भी निष्कर्ष नहीं निकलता है। तीसरा भी गलत है। कुछ किताबें कैलेंडर हैं, यहाँ पर आप देखिए कैलेंडर यहाँ पर है और किताबें यहाँ पर है, ये भी दोनों दूर है, इसलिए यह भी निष्कर्ष नहीं निकलता है। तो बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में I I B X India International Bullion Exchange launch किया है? तो इसका जवाब है दोस्तों सी ऑप्शन गुजरात। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। निम्नलिखित में से किस देश ने अगस्त 2022 में ताइवान के आसपास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास किया है? तो इसका जवाब है दोस्तों चीन ने अपना सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास किया है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगस्त 2022 में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस शहर में किया गया था? तो इसका जवाब है दोस्तों कोलकाता में किया गया। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश के वैज्ञानिकों ने पहला कृत्रिम भ्रूण तैयार किया है? तो इसका जवाब है दोस्तों इजराइल देश के वैज्ञानिकों ने पहला कृत्रिम भ्रूण तैयार किया है। डी ऑप्शन आपका राइट है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। आप लोग अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, 100 प्रश्नों में आपका कितना स्कोर सही हुआ है। अब आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।